जै श्री राम प्यारे मित्रों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल श्री गुरुच और अपर दोस्तों आज के राशिफल कारिक्रम में आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ आज 26 नमंबर 2021 दिन शुक्रवार है यह दैनिक राशिफल चंद ग्रह की गर्णा पर आधारित है राशिफल निकालते समय पंचांग की गर्णा और सटी खगोली विशलेशन किया जाता है हमारे इस दैनिक राशिफल में सभी 12 राशियों का भविश फल बताया जाता है इस राशिफल की कारिकरम को देख कर आप डैनिक योजनाओं को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे इस राशी फल में आपके लिए नौकरी, व्यापार, लेन देन, परिवार और मित्रों के साथ संबंध, सेहत और दिन भर में होने वाली शुब अशुब घटनाओं का भविशिफल होता है यदि आप अपनी कुंडली का फ्री में विशलेशन करवा कर अपनी समस्या का समधान पाना चाहते हैं तो आप अपना जन्म डीटेल कॉमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें और अपनी समस्या का समधान पाएं आज का सू विचार अच्छा सोचोगे तो अच्छा होगा, बुरा सोचोगे तो बुरा होगा आप वही बनते हैं जो आप हमेशा सोचते हो इसलिए जिन्दगी में हमेशा अच्छा सोचो जी हाँ दोस्तों इनी विचारों के साथ सबसे पहले मेरी तरफ से जिनका आज बिर्थरे या अनिवर्सरी है उन सभी को बहुत बहुत शुब कामनाएं और बढ़ाई तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की विक्रमी संबद दो हजार अटहटर मास मागरशीर पक्ष कृष्ण पक्ष तिथी सब्तमी वार शुक्र वार नक्षत्र अशलेशा योग ब्रह्म रहुकाल दस बच के उन्चास एम से बारा बच के आठ पीम तक इस काल में कोई भी शुबकार नहीं किया जाता है अब जीत मूरत गैरा बच के सैटालीस एम से बारा बच के उन्तीस पीम तक है दिशाशूल पश्चे में यदि आप किसी कारणवश इस तशामया चरा कर रहे हैं तो जोई आराई खाकर घर से बाहर जाएं लापकारी होगा तो चलिए दोस्तो आज का राशिफल जान लेते हैं उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि आप अपने इश्ट देव या इश्ट देवी का नाम कॉमेंट बॉक्स में अवश्च लिखें तो चलिए दोस्तों आप जान लेते हैं आज का राशे फल चुरुआत करते हैं मेश राशी से आज का दिन आपके लिए विशेश है क्योंकि आज आप किसी दूसरे शहर में रहने वाले से या विदेश में किसी से संपर्क इस्थापित करेंगे यह आपके करियर के लिए फायदे मंद होगा अपने मेल देख लें क्योंकि मेल बॉक्स में कोई महत्वपूर अवसर आपकी पतिक्षा कर रहा है विदेश में रह रहा कोई मित्र आपको साथ काम करने के लिए आमंतृत कर सकता है आज आप आराम के मूड में हैं आप इसके लिए अलग-अलग तकनीकों जैसे मसाज, तैराकी या खुद का खास ख्याल रख सकते हैं योग भी अच्छा विकल्प है शुवंक आठ, शुवरंक काला और नीला उपाए सफेद चंदन की जड़ को नीले वस्त्र में लपेट कर अपने पास रखने से प्रेम समंधों में वृद्धी होगी वृषब राशी आप आज रियल स्टेट से जुड़ा कोई लाफकारी लेन देन पूरा करने वाले हैं सकरात्मक सोच आपकी शक्ती है और आपको इसका लाब उठाना है आपका कोई गरीबी भी आपको इसके लिए प्रोच साहित करेगा आप अध्यात्मित पिकास के साथ साथ जीवन की भौतिक खुशियों का भी आनन ले पाएंगे नई सोच से समर्द्धी हासिल होगी आज अपनी और से अपने परिजनों की सेहत का विशेश थ्यान रखें अगर आपके बच्चे हैं तब तो आपको और भी सावधान रहने की आवशक्ता है शुबंग आठ शुबरंग काला और नीला उपाए सूर्य अनुशाशन प्रेग्रह है इसलिए यथा संभव अनुशाशत जीवन जीने से फैमली लाइफ अच्छी रहेगी मिथुन राशी आज आप एक बहुत बड़ी साचिदारी को अंतिम रूप देने वाले हैं लेकिन आपको अपने पार्टनर को अपने मिशन और लक्षों के बारे में इस पश्ट बता देना चाहिए यदि कोई विवाद हुआ भी तो आप के भावनाओं में बह जाने की संभावना है इस प्रवती पर नियंतरन रखें आप दिन का अंतिम हिस्सा किसी बौदिक कारी कलाब या कलाकारी संबंधी रुची में लगा सकते हैं यह समय कुछ एक सहासी कदम उठाने के लिए बिल्कुल ठीक है यह कदम पीछे खीशने का समय नहीं है कोई निर्ने आत्मक कदम उठाएं अबसरों का लाब उठाने से ना चुकें शुब अंग छे शुबरंग पारदर्शी और गुलाबी उपाए बास की टोकरी में अन, चटाई, चारपाई, पेठे की मिठाई, मुह देखने का शीशा या सामगरी किसी गरीब को दान करने से पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा करकराशी आपके जीवन में एक नई उर्जा का प्रवेश होगा आपको अचानक यह लगने लगेगा कि जीवन में परिवार तथा करियर में संतुलन बनाना काफी आसान हो गया है आपकी सारे हिचके चाहट दूर हो जाएगी और आपके सब कामों में नया आत्म विश्वास दिखाई देगा आप घर या कार स्थल पर किसी करीबी की असमंजस की भावना को भी आज दूर कर पाएंगे आज आप मूड में हैं और जबदर्स्त बदलाव महसूस करेंगे आप एक पल काफी उर्जावान और दूसरे ही पल तनाब ग्रस्त महसूस कर सकते हैं वैसे इन सब का संबंध आपके जीवन में हो रही घटनाओं से अधिक आपके खाने और आपकी शारिरिक क्रिया कलापों से है शुब अंक नौ शुब रंग लाला और मैरून उपाए पूजा में रोली कुमकुम के साथ सफेग चंदन गोपी चंदन का प्रयोग करने से आर्थिक इस्तिथी बहतर होगी सिंग राशी आज का दिन अपनी प्रदिभा दिखाने के लिए बिलकुल सही है आज आप समाने से अधिक आक्रमक और डिन वहवार करेंगे इस से आसपास के लोगों को आश्चर होगा उन्हें शायद आपके बारे में अपनी राय बदलने पर भी मजबूर होना पड़े लेकिन उनके आश्चर की भावना से आपको आज जरूरी मौका मिल जाएगा इस अवसर का फायता उठाने से ना चुके आज आप खुद को किसी ऐसे आदमी की वज़ा से गुसे में अनियंतृत पाएंगे जो बिना बात आपकी सब चीजों में टांग अडाता रहता है इससे आप बेहोश भी हो सकते हैं इसलिए अपना ध्यान रखें और इस आदमी से बच कर रहें आप तरो ताजा भी होंगे और आपका आदम विश्वास भी भड़ेगा शुब अंक आठ शुब रंकाला और नीला उपाए पूजा में रोली कुमकुम के साथ सफेज चंदन गोपी चंदन का परयोग करने से आर्थिक स्थिती बेहतर होगी कन्या राशी अपने सब बचारों को एक साथ रख कर सोचें इससे जो निश्कर्ष निकलेगा उससे आपको इस ततियों से निपटने में काफी मदद मिलेगी अपने आपको उन चीजों में ना फसने दें जिनमें आप विश्वास नहीं रखते इन्हें छोड़कर आगे बढ़ जाएं इधर उधर की हापना आपकी आदत नहीं है लेकिन कई बार आपको ना चाहते हुए भी ये करना पड़ता है आप आज उर्जा और जिन्ता दिली से भरे हैं आपको खुद का बहतरीन तरीके से इलाज कराने के बारे में भी आज कोई काम की सूचना मिलेगी शुब अंक 6 शुब रंग पारदर्शी और गुलाबी उपाए चंद्रमा की चांदनी में 15-20 मिनट बैठना स्वास्त के लिए अच्छा रहेगा तुला राशी आपके अफसर आप से पुरानी रंजिश निकालने के लिए आपके काम में देर लगर सकते हैं आप इसके कारण बहुत चिंता करेंगे क्योंकि इससे ना केवल आपकी वर्तमान इस्तिती बलकी आगे आने वाली योजनाएं भी प्रभावित होंगी इस समय आपके घरेलू खुशियों के कारण खुश रहें क्योंकि इससे आपको नया उत्सहा मिलेगा आप पिछले कुछ समय से अस्वास्तिकर खाना खा रहें हैं या लगतार बाहर खा रहें हैं आज आपके पेट को इसकी की मत चुकानी होगी आपको दर्द हो सकता है फिर भी आराम से रहें घर का बना साधारन खाना खाएं पानी अधिक पी हैं शुब अंक आठ शुब रंकाला और नीला उपाए ओम हैम रीम शरीम शनिचराई नमहा इस मंत्र का सुभर शाम ग्यारा बार उचारन करने से लव लाइफ अच्छी रहेगी व्रिश्चिक राशी आप उच्छ सिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं और आज आपको इसके लिए कई अच्छी संस्ताओं से प्रस्ताव भी मिलेंगे चातर वित्ती भी मिल सकती है कोई आपका फायदा उठाने की ताक में है प्रारंबि प्यवस्था करते हुए और सूचनाएं एकत्र करने में सावधान रहें आज पेट में खराबी होने की काफी आशंका है आपको पीने का पानी और अन्यतरल पदार्थों के प्रती विशेश सावधानी रखने होगी क्योंकि पानी से उत्पन बिमारियों की आशंका बनी हुई है आपको संक्रमन भी हो सकते हैं इसलिए आज बाहर के असवास्त कर खाने से भी परहेज ही करें शुब अंग एक शुब रंग नारंगी और सुनहरा उपाए चंद्रियंद्र को पूजा सल में स्थापित करके उसकी पूजा करने से आर्थिक स्थिती महतर होगी धनुराशी आपका अत्यदिक भावनात्मक होना और लोगों के लिए तो मददकार है लेकिन इससे आप कई बार मुश्किल में फज़ जाते हैं ऐसे स्थिती से बाहर आने में अपने पार्टनर की मदद नहीं है कुछ नीजी और गुप्त बाचीत करने का समय है विती लाब होने की उमीद है लेकिन अधिक जोखिम से बचें बोलने से पहले सोच लें कहीं किसी करीबी को नराज ना कर दें जब तक आप दूसरों को अच्छी तरह खाना नहीं खिला लेते आपको तसली नहीं होती लेकिन इतना ही ध्यान आपको अपना खुद का भी तो रखना चाहिए शुबंक साथ शुबरं क्रीम और सफेद उपाए चान्दी का चुकोर तुकड़ा अपने पास रखने अत्वा गले में धारन करने से पारिवारिक सुख भड़ेगा मकर राशी इस समय आपके जीवन में पुराने संबंध और संपर्क महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं आपके ओपर हर जगा बहुत अच्छा कारे करने का काफी दबाव होगा लेकिन आपको यह समझने की जरूरत है कि ज्यादा दबाव आपके खुद के तै किये हुए बहुत उचे मानकों के कारण है इमानदारी और इकागरता आपको बहुत आगी ले जाएगी लेकिन आपने आदर्शों और यकीन पर कायम रहें आज का दिन कोई नया स्वास्ति संबंधी कारकरम शुरू करने के लिए बहुत अच्छा है अपने खाने का विशेज ध्यान रखें और आज से नियमित रूप से एक्सरसाइज शुरू करें जिसकी आप हाल फिलहाल उपेक्षा करते आ रहे हैं शुबंक साथ, शुबरंक क्रीम और सफेद उपाईस नान करने के बाद सफेद चंदन का तलक मस्तक पर करने से आर्थिक पक्ष अच्छा रहेगा कुंगराशी आज आप के लिए गंभीरता से महनत करने का दिन है आप काफी लंबे समय से लटक रहा एक काम संतो शनक ढंक से पूरा करने में सफल रहेंगे इससे आपके अफसर प्रभावित होंगे आज आप पर किसी प्रसंद व्यक्ति की भी नजर पड़ेगी और इस बात का आपके भविश पर काफी प्रभाव पड़ेगा आपके नयन नक्ष आकरशक है और आपको बस खुद को थोड़ा सा सवारने की जरूरत है शरीर की मसाज करवाएं जिससे त्वचा में चमकाएगी हेर कट करवा सकते हैं या नाखूनों के साथ कोई नया प्रयोग कर सकते हैं शुबंग पांच शुबरंग हरा और पिरोजी उपाए काली उड़त काले तिल और नारियल में जल बहाने से स्वास्थ अच्छा रहेगा मीन राशी आपकी प्रग्रती उच्सुक और अदमनी है और आप किसी भी प्रकार का नियंत्रण पसंद ना करते आपको ऐसा करने की जरूरत भी नहीं है इसके स्थान पर खुशी और प्यार दें और आपको भी बदले में खूब खुशी और प्यार मिलेगा अपनी काम की मारा मारी वाली जिंदगी में अपने सहकर्मियों के साथ किसी छोटी सी यातरा पर जाकर रंग भर सकते हैं आज आपकी सेहत कुल मिला कर बहुत अच्छी रहेगी सर तथा तंत्र का तंत्र से जुड़ी कोई पुरानी समस्या सिर उठा सकती है ठंड ना लगे इस बात का विशेश ध्यान रखें क्योंकि इससे माइग्रेन तथा साइनस जैसी पुरानी बिमारियां फिर से उभर सकती है शुब अंग टीन, शुब रंग के सरिया और पीला उपाए नौकरी वा बिजनेस में तरक्की के लिए अपने घर के प्रवेश द्वार से साफ हवा आने का प्रबंथ करें मित्रों, इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए जाद से जाद शेर कीजिए और कॉमेंट में अपना सुझाव अवश्य दीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद जै श्री राम